नमस्कार, Zero Se Genius Tak की इस स्पेशल video quiz test में आज हमने बिल्कुल एग्जाम क्वेश्चन पेपर जैसा gk के 25 इंपॉर्टेंट सवालों को सेलेक्ट किया है, जिनमें आपको कम से कम 8 सवालों का आंसर देना होगा। तो ध्यान से खेलिएगा। चलिए शुरू करते हैं। पहला सवाल है, महात्मा गाँधी को सर्वप्रथम राष्ट्रपिता कहकर किसने सम्बोधित किया? आपको जवाब सोचने के लिए मिलेंगे 5 सेकंड का समय। ज्यादा समय चाहिए तो आप video को रोक सकते हैं। तो आंसर सोचने के लिए समय शुरू होते हैं अब। राइट आंसर है option number D Subhash Chandra Bose. Question number 2, किस राष्ट्रकूट राजा ने एलोरा में शिव का प्रसिद्ध कैलाश मंदिर बनवाया? सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी कृष्ण प्रथम ने। क्वेश्चन नंबर 3, भारत के विभाजन के समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? सही आंसर है option number B J B Kripalani. Question number 4, रंगीन टी वी के पर्दे पर विभिन्न रंग किन प्रकाश रंगों के मिश्रण से प्रदर्शित होती हैं? सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी लाल, हरा और नीला। क्वेश्चन नंबर 5, रक्त का थक्का बनने के लिए कौन सी प्रोटीन, कौन सी प्रोटीन जिम्मेदार है? सही आंसर होगा option number D fibrinogen, fibrinogen. Question number 6, कार्बन की न्यूनतम मात्रा होती है? सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी पिटवा लोहा में। क्वेश्चन नंबर 7, भारत का राष्ट्रीय गान पहली बार कब गाया गया?
कोलकाता में गाया गया था, लेकिन कब? सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी 1911 में। क्वेश्चन नंबर एट, भारत सरकार ने भारत रत्न तथा पद्मश्री की उपाधियां संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत देना शुरू किया? सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी अनुच्छेद 18 के अंतर्गत। क्वेश्चन नंबर नाइन, संसार प्रसिद्ध मोर सिंहासन किस मुगल इमारत में रखा जाता था? सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी दिल्ली के लाल किले का दीवाने आम में रखा जाता था और इसे कुछ टाइम के लिए आगरे के किले में भी रखा जाता था। क्वेश्चन नंबर टेन, मतलब रखा गया था, मेनली आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। संविधान द्वारा प्रदान किए गए मौलिक अधिकारों में संशोधन करने का अधिकार किसके पास है? सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी संसद। क्वेश्चन नंबर इलेवन, और आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं करे हैं तो आप अपने फोन के इंटरफेस के सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए, क्योंकि ये चैनल आपके सिलेबस पे वर्क करता है। धन्यवाद। आगे सवाल है, पद्मश्री पुरस्कार पाने वाली पहली भारतीय अभिनेत्री कौन थी? सही आंसर होगा option number B Nargis Dutt. Question number बारह, हर्ष किस राजवंश से संबंधित हैं? सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी पुष्यभूति राजवंश से संबंधित है और ये इस वंश के सबसे प्रतापी तथा अंतिम राजा थे Harsh. Question number next, Harshvardhan. Shivaji के बाद इनमें से कौन गुरिल्ला युद्ध विद्या में एक बारह पथ प्रदर्शक माना जाता है?
गुरिल्ला युद्ध मतलब छुप कर वार करना। शिवाजी ने इसकी शुरुआत किए थे और इसके बाद बाजीराव प्रथम को गुरिल्ला युद्ध विद्या में श्रेष्ठ माना जाता है। क्वेश्चन नंबर चौदह, जब किसी विधेयक पर संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक होती है तो निर्णय कैसे होता है? ध्यान से देखिए। सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, साधारण बहुमत से लिया जाता है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, निम्न में से कौन सी संसदीय कार्यविधि भारतवर्ष की देन है? सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, शून्यकाल। क्वेश्चन नंबर सोलह, कपास का रेशा पौधे के डैश से प्राप्त होता है। सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, फल से। क्वेश्चन नंबर सत्रह, संविधान के किस भाग में कल्याणकारी राज्य की व्याख्या की गई है? सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत से। और ये कहाँ से लिया गया है? तो ये आयरलैंड से लिया गया है। क्वेश्चन नंबर अठारह, कौन सी मिट्टी की अधिक जल धारण क्षमता के कारण सिंचाई की आवश्यकता कम होती है? सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, काली मिट्टी। क्वेश्चन नंबर उन्नीस, ऋग्वैदिक काल में लोगों का मुख्य व्यवसाय क्या था? सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, पशुपालन। क्वेश्चन नंबर बीस, कुतुब मीनार की पांचवी मंजिल का निर्माण किसने करवाया था? सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, फिरोज शाह तुगलक ने। क्वेश्चन नंबर 21, हाल ही में प्रसिद्ध व्यक्तित्व सरोज खान का निधन हुआ है, वह क्या थे?
सही आंसर है option number A choreographer. Question number 22, हाल ही में भारत का पहला सोशल मीडिया ऐप लॉन्च हुआ है जिसका नाम है, आप जरूर जानते होंगे, आपके पास फोन भी है, ऐड तो कहीं ना कहीं दिख गया होगा, जान भी लीजिए। आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी एलिमेंट्स। उस ऐप्स का क्या नाम है? एलिमेंट्स। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, संसदों की योग्यता संबंधित विवादों का निर्णय कौन करता है? संसदों के योग्यता संबंधी विवादों का निर्णय कौन करता है? आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी निर्वाचन आयोग की सलाह लेकर राष्ट्रपति। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, हाल ही में कौन फ्रांस के नए प्रधानमंत्री बने हैं? सही आंसर होगा option number D Jean Castex. Question number 25, विश्व की पूरी जनसंख्या में भारत की कुल जनसंख्या कितने प्रतिशत की है? तो आपके स्कोर क्या हुआ आप हमें कमेंट करके जरूर बताइए। आपका स्कोर कम भी हुआ है तो क्या हुआ, रेगुलर रहिए, रेगुलर सेल्फ स्टडी करिए। आप जीरो हैं तो क्या हुआ, यदि आप रेगुलर होते हैं तो जरूर आप जीनियस भी बनिएगा। तो सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर ए 17.5%। और ये प्रश्न पिछले वीडियो के क्यू फॉर यू में पूछे गए थे। आपके लिए एक नया सवाल है, भारत में गन्ने की सबसे अधिक उत्पादन किस राज्य में होता है? यदि आप राइट आंसर बता सकते हैं तो सिंपली कमेंट बॉक्स में जाइए, वहां पे लिखिए क्यू फॉर यू और इसके राइट आंसर। वीडियो पसंद आया तो लाइक करके अपने मित्रजनों में शेयर जरूर करिए। आप चाहे तो आई बटन पे क्लिक करके और भी वीडियोज को देख सकते हैं। तो मिलता हूं फिर नेक्स्ट वीडियो में, अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय भारत।